अस्सलाम वालेकुम जी। काफ़ी लोगों का इशू आ रहा है python ka chilla के कोर्स के अंदर कि उनका gitbash टर्मिनल नहीं चल रहा। अगर टर्मिनल चल रहा है तो vscode में नहीं चल रहा, अगर vscode में चल रहा है तो वहाँ पे conda की कमांड्स नहीं आ रही। तो जैसा कि मैंने पिछले लेक्चर्स में बताया कि मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना दी हुई है, आप इस लेक्चर को देखें and then your problem will be resolved. Screen आपके सामने है, आपने codanics यूट्यूब चैनल पे जाना है, python ka chilla की ये जो हमारी प्लेलिस्ट है इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के फ़ौरन बाद आपके पास यहाँ पे एक वीडियो होगी जिसका नाम है mini conda environment and git bash. ये वाली वीडियो आपने देख लेनी है, चौदह नंबर वीडियो है इसके अंदर। इसको देखने के फ़ौरन बाद आपके पास मेरा जो टर्मिनल है उसके अंदर gitbash जो है वो चल पड़ेगा। इस गाइड का लिंक भी मैंने यहाँ पे दिया हुआ है, आप स्टेप बाय स्टेप इसको फॉलो करेंगे तो आपका जो टर्मिनल है वो gitbash के अंदर वो चल पड़ेगा, यानी कि gitbash के अंदर आपके पास conda एनवायरनमेंट चलने लग जाएंगे। कैसे, मैं भी आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे मैं लिखता हूँ gitbash, ये मेरे पास gitbash है और अक्सर लोगों के पास यहाँ पे बेस का एनवायरनमेंट नहीं आ रहा। तो यूजुअली क्या होता है, आपने conda init की कमांड चलानी होती है, एंटर मारना होता है और आपका ये वाला फंक्शन जो है वो नहीं हुआ होता ऑन, ऑटोमेटिकली टर्न ऑन। आपने इसे फिर बंद करना है, फिर दोबारा से gitbash चलाना है। Gitbash को चलाने के साथ ही आपके पास ये इस तरीके से टर्मिनल आएगा and now you can see some commands. For example conda list लगाएंगे तो आपके पास जितने भी बेस के अंदर पैकेजेस इंस्टॉल हैं वो सारे के सारे कुछ इस तरीके से आ जाएंगे and then you can also see those packages like this. ठीक है, एक तो ये तरीकाकार है। सेकेंडली, जिन लोगों के पास vscode के अंदर अगर आप ये टर्मिनल की ये कंट्रोल जे प्रेस करते हैं या इस जगह पे क्लिक करते हैं तो आपके पास अगर gitbash यहाँ पे नहीं आ रहा, उसका भी तरीकाकार है। उसका बहुत ही आसान तरीका है, आपने यहाँ पे क्लिक करना है, क्लिक करने के बाद यहाँ पे क्लिक करना है आपने, इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आएगा सिलेक्ट डिफॉल्ट प्रोफाइल। ठीक है, यहाँ पे आपने क्लिक करना है और यहाँ से कोई भी एक प्रोफाइल आपने सेलेक्ट कर लेनी है, that will be used as default profile. For example मैं कमांड प्रॉम्प्ट यहाँ से अगर चूज करता हूँ, you will see कि मेरे पास जो कमांड प्रॉम्प्ट है वो वाला टर्मिनल मेरे पास डिफॉल्ट पे है। फॉर एग्जाम्पल मैं इसे बंद करता हूँ, यहाँ पे क्लिक करूंगा and you still see this, this, uh, terminal here. क्यों? क्योंकि मेरे पास ये gitbash पहले चल रहा था, लेकिन जैसे मैं इसको यहाँ से बैश की बजाय कमांड प्रॉम्प्ट पे क्लिक करूंगा मेरा कमांड प्रॉम्प्ट वाला चल पड़ेगा and if I go like this तो अभी कमांड प्रॉम्प्ट वाला चल रहा है। ठीक है, CMD चल रहा है मेरे पास। लेकिन मैं चाहता हूं कि मैंने यहाँ पे डिफ़ॉल्ट प्रोफाइल जो है वो gitbash की रखनी है, because gitbash जो है वो आपको काफ़ी ज़्यादा जो है वो सहूलतें देता है एज़ कंपेयर टू अदर। तो मैं यहाँ पे इसको जूम इन करके आपको दिखा देता हूँ कि ये वाला आपने सेलेक्ट कर लेना है gitbash। सेलेक्ट करने के बाद आपने यहाँ पे दोबारा से अगर आप gitbash के टर्मिनल को चलाएंगे you will see that bash terminal like this. और अक्सर औकात आपकी कमांड यहाँ पे नहीं आती बेस की, इट्स फाइन, लेकिन it will take some time, तो आपके पास यहाँ पे बेस की कमांड आ जाएगी और इस तरीके से आपका जो टर्मिनल है वो ऑन हो जाएगा। ठीक है, this is how you have to work.
अब अगर आपका ये सारे का सारा काम आपके पास gitbash आ ही नहीं रहा तो आपने क्या करना है, यहाँ पे जो हमारी पहली पहली वीडियो है इंस्टॉलेशन की, ये वाली eleventh number video in the playlist, hopefully इसकी नंबरिंग सेम रहेगी, आपने इसको यूज़ करना है। यूज़ करने के बाद आपने यहाँ से इस वीडियो को देख के स्टेप बाय स्टेप फॉलो करना है। अक्सर लोग वीडियोस को स्किप कर देते हैं जिनकी वजह से उनके साथ ये वाले इश्यूज जो हैं वो पेश आ रहे हैं। सो नाउ यू नो कि टर्मिनल में कैसे हमने डिफ़ॉल्ट टर्मिनल लेके आना है, एंड यू नो कि हमारे पास किस तरीके से gitbash के अंदर हम conda एनवायरनमेंट्स जो हैं उन्हें चला सकते हैं। होपफुली सब कुछ क्लियर है। अब अगली वीडियो में हम देखेंगे कि किस तरीके से हम इन इश्यूज़ को फर्दर वे में, अ, जो है वो रिजॉल्व कर सकते हैं। ऑफकोर्स अगर आपके पास ये इशू आ रहे हैं तो please write down in the comment section कि अभी रिजॉल्व हो चुके हैं। See you in the next one.